इस वीडियो में हम आज के न्यूज़पेपर से इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में बात करेंगे और बात करेंगे कि क्या कुछ फ़िलहाल चल रहा है। सारी बातें इस वीडियो में करने की कोशिश करेंगे। करंट में फ़िलहाल जो क्या कुछ फॉर्म वगैरह चल रहे हैं और क्या जो सीसीएस यूनिवर्सिटी के एडमिशन प्रक्रिया है, ug, pg, एलएलबी, सारी चीज़ें इस वीडियो में discuss कर लेंगे। सबसे पहले वीडियो को शुरू करने से पहले एक चीज़ हम आपको बताना चाहते हैं। जब भी एक कोई सवाल होता है, मान के चलो आप लोग पूछ रहे हो कि भाई रिज़ल्ट आपका कब आएगा, तो एक ऐसा सवाल है कि भाई जिसका रिप्लाई कोई कर देता है, फिर बीच में कुछ और बात चलती है, फिर से कोई नया बच्चा आके पूछता है कि भाई रिजल्ट कब आएगा। तो जो बच्चे लगातार एक्टिव हैं और एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं, तो वो बार बार एक ही सवाल का जवाब देने से परेशान हो जाते हैं। खुद हम हो जाते हैं, लेकिन कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस चीज़ का समाधान निकालते हुए हम अपनी वेबसाइट पे एक कॉर्नर बनाने वाले हैं। आज शाम तक या फिर कल शाम तक वो बन जाएगा, जिसपे नीचे की तरफ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस होंगे। जब एक सवाल 10 से ज़्यादा बार पूछ लिया जाएगा तो वो ऑटोमेटिकली सवाल और उसका जो जवाब है वो आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा। जितने भी सवाल आपके होंगे, मोस्टली जितने हमें कंफर्म पता होंगे। अगर आप भाई पूछोगे कि भाई बीएड का रिजल्ट कब आया, कब आया या कब आएगा, एमएड का कब आएगा, रजिस्ट्रेशन, जितनी चीज़ें हमें कंफर्म पता होगी उन चीज़ों के बारे में आपको पता चल जाएगा, ठीक है ना। तो वहाँ पे हम डाल देंगे और बाकी वेबसाइट पे सारी चीज़ें आपको पता चली जाएगी जब आप एक बार वेबसाइट पे जाओगे क्या कुछ चल रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले करते हैं एडमिशन की बात। एडमिशन में भाई ug के एडमिशन चल रहे थे जिसकी 2nd merit open merit लगनी थी। pg के एडमिशन चल रहे थे जिनके रजिस्ट्रेशन कल ख़त्म हुए हैं। एलएलबी की हम बात करेंगे, एलएलबी के रजिस्ट्रेशन जो है वो चल रहे हैं और चलते रहेंगे जब तक आपकी कॉलेज वगैरह शो नहीं हो जाते। कॉलेज शो होने के बाद आपको इतना टाइम मिल जाएगा कि आपको फाइनल कर सको अपना फॉर्म को आराम से। 3-4 दिन का टाइम आराम से मिलेगा। एलएलबी के फॉर्म चल रहे हैं, बाकी सब फॉर्म की लास्ट डेट हो गई pg इंक्लूड करके pg को, लेकिन ug वाले फॉर्म को दोबारा खोल दिया गया है। ug में form B L L B, B com L L B खत्म हो गए हैं क्योंकि उनकी कल लास्ट डेट हो गई है pg वालों के साथ, और रशियन जो सर्टिफिकेट वगैरह के चल रहे थे वो भी खत्म हो गए हैं। अभी जो चल रहे हैं ug ने दोबारा से फॉर्म ओपन कर दिए हैं अपने, ठीक है। मतलब पहली मेरिट लगी, दूसरी मेरिट लगी ug की, बीए बीएससी बीकॉम की हम बात कर रहे हैं, पहली से एडमिशन हुए, दूसरी से हुए। दूसरी में जिन बच्चों का एडमिशन नहीं हुआ उनके लिए open merit लगी। open merit फर्स्ट में 11-12 तारीख को आपने एडमिशन के लिए मतलब ऑफर लेटर जमा करा, लेकिन उसमें भी नंबर आपका नहीं आया। आप इंतजार कर रहे थे open merit 2 लगने का, लेकिन open merit 2 ना लगा के सीसीएस यूनिवर्सिटी ने क्या बोला कि भाई बहुत से जो है सीट खाली पड़ी हुई है सरकारी कॉलेज में और सेल्फ फाइनेंस कॉलेज में, प्राइवेट कॉलेजों में, तो करना क्या चाहिए हमें। जितने बच्चे बोल रहे थे कि भाई फॉर्म की तिथि बढ़ाओ, फॉर्म खोलो हमारे, तो भाई उन्होंने बोला कि चलो फॉर्म खोल देते हैं। तो अब जिन बच्चों ने फॉर्म नहीं भरा है सीसीएस यूनिवर्सिटी में रेगुलर अगर किसी को करनी है, जिन बच्चों ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है वो अब 25 तारीख तक अपना फॉर्म भर सकते हैं। जिन्होंने फॉर्म भर दिया है वो अब इंतजार करेंगे 25 तारीख तक। 26 तारीख को एक open merit लगेगी जिसमें एक ऑफर लेटर निकलेगा। इस वीडियो में आगे उसकी भी बात कर लेंगे। एक ऑफर लेटर निकलेगा, उस ऑफर लेटर में कॉलेज आप कोई सा भी छांटोगे, आप कोर्स छांटोगे और भाई जाकर जमा कर दोगे कॉलेज में, जिस कॉलेज में भी आपको लगेगा कि सीट है। सीट का भी आपको अभी बता देंगे इस वीडियो में कि किस तरीके से चेक करनी है। थोड़ा सा इस वीडियो में इस पर नज़र डाल लेते हैं अभी क्या कुछ नई चीज़ इसमें लिखी हुई है। तो इसमें लिखा है कि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय और उससे जुड़े कॉलेजों में संचालित परास्नातक मतलब pg और सर्टिफिकेट डिप्लोमा कोर्स में प्रवेश प्रक्रिया शुरू होने वाली है। तो इसमें जो प्रवेश है वो ले अब तक फॉर्म भरे गए हैं, अब प्रवेश शुरू होने वाले हैं इसमें। इसके लिए 22 अक्टूबर को पहली मेरिट जारी की जाएगी। 22 अक्टूबर को पहली मेरिट लगेगी, जिसके एडमिशन जो है 22 और 23 अक्टूबर को चलेंगे। 22 और 23 अक्टूबर को चलेंगे। पहली मेरिट pg की पहली मेरिट 22 को हो लगेगी, लग जाएगी और 22 तारीख को ही आपको पता चल जाएगा आपका किस कॉलेज में नंबर आया है। 22 और 23 दो दिन आप एडमिशन लोगे। अगर 22 को नहीं ले पाए किसी कारण से, 23 को आप इस वीडियो को देख रहे हो और आपने एडमिशन नहीं लिया है, तो आज भी आप मतलब 23 तारीख को भी आप ऑफर लेटर निकलवा के अगर आपका आ गया है, वैसे तो फ़ोन पे मैसेज भी आ जाएगा, तब जाके जमा कर सकते हो जिस कॉलेज में आया होगा। जिन अभ्यर्थियों ने pg पाठ्यक्रमों में रजिस्ट्रेशन कराया है, अब ये pg की बात कर रहे हैं, हाँ, वह अपने लॉगिन आईडी से ऑफर लेटर डाउनलोड करके जिस कॉलेज में मेरिट में नाम आया है उसमें प्रवेश ले सकेंगे। ये जो चीज़ हमने आपको बताई है। तेईस अक्टूबर तक कॉलेज को pg पाठ्यक्रमों में प्रवेश के बाद छात्रों को प्रवेश कंफर्म कराना हो करना होगा। मतलब तेईस तक आपका काम है कि आपको ऑफर लेटर जमा करना है और तेईस के बाद एक या दो दिन लेंगे, वो टीचर का काम है कि आपको उस क्लास में एडमिशन कंफर्म कराना है। ug में, अब ug की बात कर रहे हैं कि 21 से 25 अक्टूबर तक रजिस्ट्रेशन खोल दिए गए हैं आपके। तो इसमें लिखा है कि भाई चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय और कॉलेजों में संचालित स्नातक प्रथम वर्ष में पहली open merit से प्रवेश के बाद अब अगली मेरिट नहीं जारी की गई है स्नातक पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए। अब दोबारा से रजिस्ट्रेशन खोला जा रहा है। 21 से 25 अक्टूबर तक रजिस्ट्रेशन अभ्यर्थी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन के समय इस बार छात्रों को कॉलेज और कोर्स नहीं भरना है। रजिस्ट्रेशन के बाद 25 अक्टूबर के बाद अभ्यर्थी अपनी लॉगिन आईडी से ब्लैंक ऑफर लेटर डाउनलोड करेंगे, जिसका हम अभी आपको दिखा देंगे कि कैसा होगा वो दिखने में। उसमें अपनी इच्छा से कोई भी कॉलेज जहां सीट जो बच रही हैं वहां ऑफर लेटर प्रवेश, ऑफर लेटर जमा करके प्रवेश ले सकेंगे। एक चीज़ इसमें ध्यान दें, जहां सीट रिक्त है वहीं पे आप एडमिशन लोगे, नहीं तो आपका जो है ऑफर लेटर जमा करना बेकार हो जाएगा। आगे छोटी सी एक अपडेट और लिख रखी है इसमें कि विधि में रजिस्ट्रेशन यथावत।
मतलब बी एल एल बी पाँच वर्षीय, B com L L B पाँच वर्षीय पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए रजिस्ट्रेशन यथावत चलते रहेंगे। अभ्यर्थी कोर्स और कॉलेज का चयन इच्छानुसार कर सकेंगे। तो ये भी उसमें चल रहे हैं, मतलब उसी ug वाली लिंक पे आ जाएंगे। माफ़ करना, हमने इन इनको बोला था कि अभी नहीं चल रहे, लेकिन ये भी चल रहे हैं, एज इट इज़ चल रहे हैं, ठीक है ना। तो इनकी लास्ट डेट कल लिख रखी थी लेकिन इनकी नहीं हुई है। तो जैसे चल रहे थे वो चल रहे हैं बी एल एल बी, मतलब एल एल बी से जुड़े हुए जितने भी कोर्सेज हैं, B L L B, B com L L B और एल एल बी, तीनों चल रहे हैं, कोई लास्ट डेट इनकी नहीं है। तो ug वाले चल रहे हैं, B A B S C B com L L B के सारे चल रहे हैं, B L L B, B com L L B और एल एल बी। बस pg वाले ख़त्म हुए जिनकी कल लग जाएगी मेरिट, और बाकी के भी जो थे आपको जो रशियन वगैरह बताए थे वो भी ख़त्म हुए हैं, ठीक है। इधर की साइड दे रखा है भाई जो रिजल्ट आए हैं आपके, बीए प्रथम वर्ष समेत कई कोर्स के रिजल्ट घोषित। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय और संबद्ध कॉलेजों में संचालित बीए प्रथम वर्ष रेगुलर वार्षिक परीक्षा 2021 का रिजल्ट घोषित हो गया है। इसके अलावा MFA fourth semester, MIB fourth semester, B Voc second semester, MBA second semester, MA राजनीति विज्ञान fourth semester, BBA six semester, B BCA six semester, MSc microbiology चौथ चौथा सेमेस्टर जो है, और एमकॉम फोर्थ सेमेस्टर और pre PhD course work का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। इसके अलावा बीबीए एचए मतलब ह्यूमन रिसोर्स जिसे बोलते हैं, थर्ड और पाँचवें सेमेस्टर, एमबीए पहले सेमेस्टर, बीएससी होम साइंस पाँचवें semester, MFA third semester, MLib, ठीक है ना, एमलिब जो होता है लाइब्रेरी साइंस वाला, उसमें पहले सेमेस्टर का रिजल्ट घोषित हो गया है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई इसमें। अब चार चार सेल्फ फाइनेंस कॉलेजों में एलएलएम की सीटें बढ़ी। एक तो ये न्यूज़ है, इसमें चार चालीस सीट बढ़े बढ़ाई गई है, जो कि पहले बीस थी वो अब साठ हो गई है, चालीस सीटें बढ़ाकर। किन कॉलेजों में सीट बढ़ाई गई हैं वो उनकी लिस्ट नीचे लिखी हुई है कि भाई इन कॉलेजों में सीट बढ़ाई गई हैं। इसके अलावा एक अपडेट थी भाई एमएड के लिए, तो इसमें लिखा है चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय और डिग्री कॉलेजों में संचालित एमएड पाठ्यक्रम जो सेशन है इक्कीस तेईस के प्रवेश के लिए जिन छात्रों के बीएड के रिजल्ट नहीं घोषित हुए थे, ऐसे छात्रों को बीएड की अंक तालिका अपलोड करने के लिए 20 अक्टूबर को पोर्टल खोला गया था, लेकिन पोर्टल में खराबी थी जिसकी वजह से बच्चे नहीं भर पाए थे। अब 23 अक्टूबर कर दी गई उसकी तिथि बढ़ाकर। विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर इसकी पूरी जानकारी अपडेट है, तो इसकी भी आ, हम नोटिस दिखा देंगे। ये ug वाला नोटिस है। ug वाले में भाई एक चीज़ और आप पता करें, एक चीज़ और आप ध्यान रखें कि आपको बताया है कि भाई 25 तारीख तक तो आपके फॉर्म भरे जाएंगे, तो अब वो बच्चे हो जाएंगे, दो बच्चे दो कैटेगरी में बच्चे हो जाएंगे, तीन में हो जाएंगे, लेकिन पहली का तो हमें कुछ करना नहीं क्योंकि उनका एडमिशन हो चुका है मेरिट में, ऑलरेडी वो एडमिशन ले चुके हैं। दूसरे बच्चे वो हैं जिनका एडमिशन अभी नहीं हुआ है और उन्होंने रजिस्ट्रेशन पहले करा रखा है। तीसरे बच्चे वो इसमें ऐड हो जाएंगे जिन्होंने रजिस्ट्रेशन बिल्कुल अभी अभी कराएंगे पच्चीस तारीख तक। तो वो बच्चे जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करा रखा है लेकिन एडमिशन नहीं हुआ, और वो बच्चे जो अब रजिस्ट्रेशन कराएंगे पच्चीस तक, उन दोनों के लिए अपडेट है कि भाई छब्बीस तारीख को या उसके बाद आपका ऑफर लेटर निकलेगा और उसे उस कॉलेज में जमा करना है जिसमें रिक्त आपकी सीटें होंगी। तो आपको बता देंगे कैसे आपको चेक करना है कि किस कॉलेज में कितनी सीट अवेलेबल हैं।
यहाँ यह भी सूचित किया जाता है कि बी ए एल एल बी पाँच वर्षीय एवं बी कॉम एल एल बी में प्रवेश हेतु पंजीकरण यथावत चलते रहेंगे, जिसमें अभ्यर्थियों को उक्त कोर्स में कॉलेज अपनी इच्छा अनुसार चयन करना होगा, ठीक है। तो ये चीज़ हमने आपको बता दी। इसके अलावा जो एम एड वाला था वो ये है, ठीक है, ये चीज़ हो गई। सॉरी, ये pg वाला है ये, जिसमें बता रखा है कि भाई मेरिट आपकी कब कब लगेगी। 22 और 23 तारीख में मेरिट लगेगी और 23 तारीख अंतिम तिथि होगी फर्स्ट ओपन में, 1st merit में, pg की 1st merit में एडमिशन लेने की, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। इसके अलावा ऑफर लेटर जो हम बता रहे हैं वो निकलेगा सिंपल वाला, वो इस तरीके से निकलेगा। कॉलेज मान के चलो आपने डाल रखा था एनआरसी और हरचंद, जिन बच्चों ने पहले भरवा रखे हैं, तो पहली मेरिट दूसरी मेरिट में तो आपको लग लिखा हुआ मिला है कि भाई आपको ये हरचंद में ही जमा करना है या एनआरसी में ही जमा करना है, open merit जो जिसमें एडमिशन नहीं आपका हो पाया, तो अभी आप कॉलेज को रिप्लेस कर सकते हो, ये चीज़ लिखी हुई है, ठीक है ना। तो कॉलेज आपका अगर मान लो आपको ए कॉलेज भर रखा था, बी कॉलेज भर रखा था, सी कॉलेज भर रखा था, लेकिन आपको डी कॉलेज में लेना है, तो यहाँ पे भर के उस सीट और यहाँ पे भर के सारी चीज़ें, जैसे बी ए हो गया और यहाँ पे आर्ट आ जाएगा, यहाँ पे कॉमर्स है, सॉरी बी कॉम है और यहाँ पे कॉमर्स आ जाएगा, यहाँ पे कॉलेज का नाम लिख के जमा कर दोगे, यहाँ पे साइन हो जाएंगे आपके, और नीचे की तरफ फिर से वही भरना पड़ेगा, यहाँ पे टीचर साइन करेंगे, स्टैंप लगा के, एक अपने पास रखेंगे, एक आपको दे देंगे। इस तरीके से आपका एडमिशन प्रक्रिया पूरी होगी। सीट अवेलेबिलिटी कैसे चेक करेंगे कि भाई आप जिस कॉलेज में जमा करने वाले हैं उसमें कितनी सीट अवेलेबल है, तो ये है भाई हमारी वेबसाइट पे ऊपर की तरफ लिंक, इस पे जाके आप चेक करोगे, इसमें जाते ही आपसे पूछेगा आप जिला कौन सा है, आप लिखोगे बुलंदशहर, कौन से कोर्स में एडमिशन है, बीए लिखोगे आप, उसके बाद कॉलेज आ जाएंगे लिस्ट निकल के, A college, B college, C college आपको लेना है, सी कॉलेज में तो सी कॉलेज छांट लेना, तुरंत लिस्ट निकल जाएगी कि भाई कितने कॉलेज में, उस कॉलेज में कितनी सीट है। अगर आप छांटोगे कि भाई बुलंदशहर और बुलंदशहर के अंदर बीए और बीए के अंदर तुरंत लिस्ट निकल जाएगी कि भाई ए कॉलेज में इतनी सीट है, इतनी भर गई और इतनी बची हुई हैं, आप उस चीज़ को चेक कर लेना। पीछे भी हमने कोई वीडियो बना रखी है जिसमें हमने सीट अवेलेबिलिटी को बता रखा है, ठीक है। इसके अलावा हरियाणा पुलिस कांस्टेबल के उन्नीस, उनतीस, तीस और इकतीस को एडमिट कार्ड, सॉरी उनतीस, तीस और इकतीस को जो मेल कैंडिडेट्स थे उनके पेपर होने हैं। एडमिट कार्ड आज या कल में आ जाएंगे, जैसे आएंगे आप लिंक एक्टिव सून इस पर क्लिक करके देख सकते हो एडमिट कार्ड। ये लिंक अभी भी एक्टिव है, अगर अभी एडमिट कार्ड आ जाए तो हम इसे छेड़ेंगे भी नहीं, ये ऑटोमेटिक एक्टिव है। अपनी आईडी पासवर्ड डालना तो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब हमें पता चल जाएगा कि भाई इसके एडमिट कार्ड आने लगे तो यहाँ पे अवेलेबल या फिर और जो डाउनलोड हियर ऐसा कुछ करके लिख देंगे इस पर, ठीक है। ये चीज़ हो गई। अब स्कॉलरशिप की हम बात करें तो भाई बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रही है वेबसाइट, कभी-कभी आ रहा है H T T P error five zero three, अब एरर 503 के दो रीज़न होते हैं। जो पहला रीज़न होता है उसमें है कि अंडर मेंटेनेंस है भाई साइट। जब अंडर मेंटेनेंस होती है तभी आता है। अंडर मेंटेनेंस में वो कुछ भी ऑप्शन हटा रहे हो या फिर लगा रहे हो या फिर डेट कुछ पीडीएफ डाउनलोड करके मतलब अपलोड कर रहे हैं उस पर, कारण कि भाई 21 से 25 करी थी, अब अगर 25 से आगे करेंगे तो वेबसाइट उन्हें खोलनी पड़ेगी, अंडर मेंटेनेंस चल जाएगी वेबसाइट, तो 503 आता है। दूसरा कारण होता है ओवरलोड। जब वेबसाइट पे ओवरलोड होता है तब भी अंडर मेंटेनेंस सॉरी तब भी 503 कोड आता है। 503 कोड का मतलब है कि या तो वेबसाइट अंडर मेंटेनेंस है, कुछ कर रहे हैं स्कॉलरशिप वाले वेबसाइट पे, ठीक है, या फिर ओवरलोड है वेबसाइट। वेबसाइट पे जितने फॉर्म भरे जाने चाहिए थे, अगर वेबसाइट की कैपेसिटी है एक मिनट में 100 फॉर्म को एक्सेप्ट करने की और भरे जा रहे हैं उस पर 1000 फॉर्म या फिर 120 फॉर्म, तो ये ओवरलोड है, ठीक है। इससे जो बच्चे भर पा रहे हैं उन्हें भी नहीं उनका फॉर्म भी भरा जाएगा, ठीक है ना, ये टाइप होता है इनका। अगर फिलहाल आप ug में हो और आप चाहते हो admit card sorry offer letter download करना, तो हम हमने आपको बता दिया कि 25 तारीख से निकलेगा, तो अभी यहाँ पे आ जाएगा ऑफर लेटर या मेरिट लिखा हुआ, यहाँ से आप डाउनलोड कर पाओगे। फिलहाल ये 25 तारीख तक इस पर कुछ नहीं आने वाला है, ठीक है। तो ये अपडेट है। बाकी जितनी भी अपडेट आएगी इंपॉर्टेंट आपको तुरंत से वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा, पोस्ट के माध्यम से बताया जाएगा। और बाकी हमने आपको बताया था शुरू में ही, एक बार फिर से हम बता दें कि भाई जितनी भी अपडेट आप हमसे लेते हो Telegram Group पे या कहीं पे भी, और कुछ सवाल जो रिपीटेड होते हैं उन सबको हम अपनी website online form info dot com पे डालेंगे, जिससे कि आपका जो है डाउट कुछ हद तक कम हो जाए, आपको कुछ हद तक तसल्ली मिल जाए। और उस सवाल के जवाब के नीचे हम टाइम भी लिख देंगे कि ये टाइम, ये सवाल जो आंसर है कब ये लास्ट अपडेट हुआ है, ठीक है ना। बाकी टाइम टू टाइम वेबसाइट हम रेगुलर अपडेट करते हैं, सुबह को कभी छः बजे ही कर देते हैं, कभी रात को एक बजे भी करते हैं, बारह बजे भी करते हैं, लेकिन दिन में वेबसाइट अपडेट हो जाती है, हम ज़रूर से करते हैं और टाइम लिखा आता है उस पर वेबसाइट जब अपडेट होती है, ठीक है। तो इस वीडियो में यही अपडेट है भाई, किस तरीके से हम इस चीज़ को और बेटर बना सकते हैं, कोई सलाह सुझाव हो तो कमेंट कर देना, कोई भी सवाल हो इससे रिगार्डिंग जो हमने अभी सब आपको बताया है कमेंट करना, कोशिश करेंगे जितना जल्दी हो सके रिप्लाई करने की। डिस्क्रिप्शन में Telegram Group की लिंक है, ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जैसे ही छोटी मोटी अपडेट आती है तुरंत से आपको सूचित कर दिया जाता है।